Hello friends, welcome once again in our YouTube channel Techno Rajasthan. तो दोस्तों, आप सभी के लिए राजस्थान की तीन भर्तियों की परीक्षा तिथि को लेकर महत्वपूर्ण सूचना लेकर आया हूं, जो आज की डेट 14 दिसंबर 2020 के दिन ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन आ रखी है। तो हम देख लेते हैं इनके ऑफिशियल प्रेस नोट को, जिसमें से एक है आपकी पटवारी भर्ती। ठीक है, पटवारी भर्ती की एग्ज़ाम डेट काफ़ी टाइम पहले फिक्स हो चुकी थी। पहले इसका एग्ज़ाम फरवरी में होने वाला था, लेकिन बाद में इसकी जो एग्ज़ाम डेट को चेंज करके जनवरी में कर दिया गया है। और आपके काफ़ी टाइम से सवाल आ रहे थे कि ये एग्ज़ाम डेट चेंज होगी या नहीं होगी, तो आपको बताना चाहूँगा कि एग्ज़ाम डेट आपकी जनवरी के अंदर ही रहने वाली है। और किसका एग्ज़ाम कब होगा, तो मैंने आपको पहले ही कहा था कि जो जैसा कि आपके उसमें एलडीसी के अंदर एग्ज़ाम हुआ था, वही पैटर्न इसमें काम में लिया जाएगा, यानी अल्फ़ाबेटिकली। ठीक है, जो आपके नाम के अनुसार ही आपकी एग्ज़ाम डेट रखी गई है। जैसा आपका ए नाम से स्टार्टिंग में ए नाम से है तो जो उनका फर्स्ट पे रहेगा, और जिनका जेड पे है तो उनका लास्ट में एग्ज़ाम रहेगा। और छः चरणों के अंदर पटवारी भर्ती की परीक्षा होगी, जो 1421 पदों के लिए है। और ये ऑफिशियल प्रेस नोट राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर के द्वारा जारी हो रखा है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं 10 जनवरी से, ठीक है, तो छः शिफ्ट के अंदर एग्ज़ाम होगा। और जो 10 जनवरी को दो शिफ्ट रहेगी एंड 17 जनवरी को दो एंड 24 जनवरी को जो आपके पाँचवीं और छठी शिफ्ट का एग्ज़ाम रहेगा। ठीक है, जो ए से सी नाम वाले हैं उनका एग्ज़ाम रहेगा आपका 10 जनवरी 2021 का दिन। ठीक है, और टाइमिंग रहेगा सुबह साढ़े आठ बजे से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक। ठीक है, ए से सी, ठीक है, जिनका भी ए से सी के अल्फ़ाबेट में नाम आता है उनका। और जिनका डी से जे का नाम है उनका भी 10 जनवरी को ही रहेगा, उनका सेकंड शिफ्ट में रहेगा। और जो टाइमिंग रहेगा ढाई बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे तक का। एंड जिनका के से लेकर एम तक के अंदर आता है नाम, तो उनका 17 जनवरी 2021 को रहेगा, टाइमिंग सुबह साढ़े आठ से साढ़े ग्यारह बजे तक। एंड जिनका एन से क्यू तक का नाम आता है उनका 17 जनवरी को सेकंड शिफ्ट में होगा, टाइमिंग रहेगा ढाई से साढ़े पाँच बजे। एंड जो एस से यू वाला है, जिनका नाम एस से यू के अल्फ़ाबेट के बीच में आता है, उनका 24 जनवरी 2021 को रहेगा, टाइमिंग वही फर्स्ट पारी का रहेगा साढ़े आठ से साढ़े ग्यारह। एंड जो आर से we and जो जेड वाले हैं उनका 24 जनवरी को सेकंड शिफ्ट में रहेगा ढाई से साढ़े पाँच बजे तक। ठीक है, तो ये ऑफिशियल एग्ज़ाम डेट है और इसी फिक्स है कि यही आपकी एग्ज़ाम डेट रहेगी। तो अभी से जिनकी भी तैयारी चल रही है और जिन्होंने अभी सीरियसली नहीं लिया है, तो इन एग्ज़ाम डेट को आप सीरियस ले लीजिए, क्योंकि यही आपकी एग्ज़ाम डेट रहने वाली है। ठीक है, तो आप सभी देख लीजिएगा कि आपका कौन सा क्या नाम आता है। एंड अगर जिन्होंने जिनका नाम ए से आता है, लेकिन उन्होंने अगर फॉर्म के अंदर मिस्टर या मिसेज लगाया है एम आर या फिर एम एस तो उनका जो एग्ज़ाम रहेगा थर्ड शिफ्ट के अंदर रहेगा। ठीक है, यानी सत्रह जनवरी को। ऐसा ही सेम एलडीसी के अंदर हुआ था, यानी जिनका नाम जैसे आकांक्षा है और उसने मिस आकांक्षा लिख रखा है रिकॉर्ड्स के अंदर फॉर्म भरते टाइम तो उसका एग्ज़ाम जो सत्रह इसके अंदर थर्ड शिफ्ट के अंदर रहेगा। ठीक है तो आप सब ये देख लीजिएगा। और यहाँ पे बता भी रखा है कि जिनका कुमारी या मिस इत्यादि से प्रारंभ होता है तो उनका एग्ज़ाम है जो सत्रह जनवरी के दिन रहेगा, क्योंकि एडमिट कार्ड है जो अल्फ़ाबेटिकली ही निकाले जाएँगे। एंड जो आपके एडमिट कार्ड है जो पच्चीस तारीख के बाद जारी कर दिए जाएँगे। ठीक है तो ये तो हो गई आपकी पटवारी एग्ज़ाम डेट को लेकर इन्फॉर्मेशन। ठीक है, एंड उसी के साथ जो RPSC ने भी आज की डेट के अंदर काफ़ी सारे प्रेस नोट जारी किया है तो कौन कौन से वो प्रेस नोट है जिसके अंदर रिजल्ट है स्कूल लेक्चरर वाली वैकेंसी का, जिसमें केमिस्ट्री का भी है, एंड जो एग्ज़ाम डेट है आपकी एस की, जो forest range officer grade first वाली एग्ज़ाम है, एंड जो एस है जो वन संरक्षक की पोस्ट है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अंदर, तो उनकी एग्ज़ाम डेट आ रखी है। ठीक है, एंड जो स्टैटिकल ऑफिसर है एएसओ की, जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट वाली वैकेंसी है, तो उसके भी एडमिट कार्ड को लेकर प्रेस नोट जारी हो रखा है। एंड जो आंसर की को लेकर भी प्रेस नोट यहाँ पर जारी हो रखे हैं एआरओ को लेकर, एग्रीकल्चर रिसर्च ऑफिसर वाली वैकेंसी को लेकर। एंड जो फैक्ट्रीज एंड बॉयलर्स वाली वैकेंसी है तो उसकी भी आंसर की को लेकर प्रेस नोट जारी हो रखा है। एंड जो एआरओ है उसकी भी जो आंसर की को लेकर प्रेस नोट जारी हो रखा है। ठीक है, अब हम एग्ज़ाम डेट की बात करें, जो आपके फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अंदर वैकेंसी निकली थी फॉरेस्ट रेंज ऑफिसर एंड जो सहायक वन संरक्षक की। ठीक है, तो ये दो वैकेंसीज हो गई आपके फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अंदर, एक तो सहायक वन वन संरक्षक की है और एक आपके फॉरेस्ट रेंज ऑफिसर फर्स्ट वाली। ठीक है, काफ़ी टाइम से ये वैकेंसीज की एग्ज़ाम डेट पहले भी जारी हुई थी, फिर बाद में कोविड की वजह से, कभी लॉकडाउन की वजह से इसको पोस्टपोन कर दिया गया था। और अब इसकी जो नई एग्ज़ाम डेट है आपकी, जो एस वाली वैकेंसी है, तो उसका एग्ज़ाम चलेगा आपका 18 फरवरी से लेकर 20 फरवरी 2021 तक। ठीक है, जो संभागीय मुख्यालय पर किया जाएगा, जैसे जयपुर, जोधपुर, ठीक है, जो भी संभाग वाइज है उनके वहाँ पर आपका एग्ज़ाम रहेगा। एंड जो फॉरेस्ट रेंज ऑफिसर वाली वैकेंसी है तो उसकी एग्ज़ाम डेट आपकी रहेगी 22 फरवरी से लेकर 26 फरवरी 2021 तक। ठीक है, आपकी ये एग्ज़ाम 2021 के अंदर रहेगा, पटवारी का भी 2021 के अंदर होगा, एससीएफ का भी 2021 के अंदर होगा। ठीक है, एंड जो सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे डेट एंड टाइम बता रखा है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं।
जो 18 से 20 है तो वो आपका एसीएफ का है। एंड जो सब्जेक्ट वाइज आप देख सकते हैं, जो जीके का 18 को, जो 18 फरवरी 2021 को जीके एंड जो जनरल इंग्लिश है तो इसका रहेगा आपका जो जीके का टाइमिंग रहेगा नौ से बारह एंड जो जनरल इंग्लिश का है दो से पाँच है। एंड जो 19 फरवरी को आपका इन्वायरमेंटल साइंस का है वो नौ से बारह है एंड जो मैथमेटिक्स एंड स्टेटिक्स वाले सब्जेक्ट्स वाला है, उनका दो से पाँच बजे तक। एंड जो बीस फरवरी का है जूलॉजी बॉटनी फिजिक्स का टाइमिंग आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक तो नौ से बारह एंड जो बॉटनी का है दो से पाँच एंड एग्रीकल्चर सॉरी फिजिक्स का है नौ से बारह। एंड उसके बाद जो बाईस फरवरी को है, जो आपके इसका फॉरेस्ट रेंज ऑफिसर वाला है तो इसका एग्रीकल्चर एंड जो एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग वाला है, वेटरनरी साइंस वाला है, उनका दो से पाँच बजे। एंड जो जो आपके सब्जेक्ट था या फिर जिसके अंदर आपने डिग्री कर रखी है, उसकी अनुसार आपको यहाँ पे डेट दे रखी है। एंड जो तेईस फरवरी को जो कंप्यूटर एप्लीकेशन वाला है या फिर कंप्यूटर साइंस वाला है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग वाला है, उनका रहेगा नौ से बारह बजे तक। एंड जो इलेक्ट्रिकल एंड जो इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग वाला है, उनका दो से पाँच बजे तेईस फरवरी को। एंड जो चौबीस फरवरी का आपका केमिस्ट्री, केमिकल इंजीनियरिंग या फिर सिविल इंजीनियरिंग वाले हैं, उनका रहेगा। जो केमिस्ट्री एंड केमिकल वालों का है नौ से बारह एंड जो सिविल वालों का है दो से पाँच। एंड जो पच्चीस फरवरी को है हॉर्टिकल्चर एंड फॉरेस्ट्री का एग्ज़ाम रहेगा नौ से बारह आपका हॉर्टिकल्चर का हो जाएगा, ठीक है, हॉर्टिकल्चर का। एंड जो फॉरेस्ट्री का हो जाएगा आपका दो से पाँच बजे। एंड जो छब्बीस फरवरी को है जियोलॉजी एंड मैकेनिकल इंजीनियरिंग वालों का, ठीक है, तो मैकेनिकल वाला है जिन्होंने बीटेक कर रखी है तो उनका है मैकेनिकल इंजीनियरिंग वालों का है छब्बीस फरवरी को। जो जूलॉजी का है आपका नौ से बारह एंड जो एमई वालों का है दो से पाँच, ठीक है। तो ये एग्ज़ाम डेट को लेकर इन्फॉर्मेशन आ रखी थी, आप सभी देख लीजिएगा फॉरेस्ट रेंज ऑफिसर वाली एंड जो आपके सहायक वन संरक्षक वाली है। तो इन दो वैकेंसीज का आप काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे एग्ज़ाम डेट को लेकर, तो फरवरी में इनका एग्ज़ाम है एंड जो पटवारी की भी एग्ज़ाम डेट आ चुकी है, अल्फ़ाबेटिकली आपका एग्ज़ाम रहेगा। तो आप अपनी तैयारी जारी रखिए, अच्छे से तैयारी कीजिए। और काफ़ी दिनों बाद मैं वीडियो डाल रहा हूँ क्योंकि अभी काफ़ी बिजी हूँ दोस्तों मैं, एंड सॉरी आपको जो इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम नहीं पहुँचा पा रहा उसके लिए, ठीक है। तो आपको ये इन्फॉर्मेशन देनी थी और आप हमारे Telegram channel Techno Rajasthan official पर जुड़ जाइएगा और आपको इन्फॉर्मेशन हमारी website Techno Rajasthan dot com and Techno Rajasthan dot in दोनों पर मिल जाएगी। Thank you so much and आप सभी को all the best patwari exam के लिए। अच्छे से जान लगाकर आप तैयारी कीजिए। Thank you.